सुना है महाराष्ट्र चुनाव के नतीजे देखने के बाद संजय राउत गाते-गाते मिमियाने लगे हैं। यकीन नहीं होता, दिखाता हूं, पहले बात ही कर लेते हैं। संजय जी, आप महाराष्ट्र के चुनाव के बाद कुछ जरा डायलॉग मारिए ना, सुनाइए ना।
जिस स्कूल में आप पढ़ते हो हम उस स्कूल के हेडमास्टर है, आपको बताना चाहते
ऐसा क्यों कह रहे हैं संजय राउत जी?
We are big brother, हम बड़े भाई हैं, हमेशा रहे हैं और उस नाते इस देश की और राष्ट्र की हम राजनीति करेंगे। हमारे पास इस प्रकार से कोई जानकारी ना प्रपोजल है और ना हम इस प्रकार का प्रपोजल लेने के लिए बैठे हैं। हमने फिर एक बार कहा है, शिवसेना महाराष्ट्र में बड़े भाई की भूमिका निभाएगी।
अच्छा, आप बड़े भाई हैं, फिर आप क्या करेंगे?
देश हमेशा ये चाहता है कि शिवसेना सेंचुरी पार करे, सेंचुरी लगाए और हमारे में सेंचुरी लगाने का दम है, अब लगाएंगे। मुंबई में क्रिकेट बहुत अच्छा खेला जाता है और देखा जाता है और सेंचुरी को बहुत महत्व है।
लगता है फिर पूछना, अरे अरे एडिटर साहब, ये यार आंकड़े मत दिखाओ, हटा दो हटा दो, वरना संजय राउत जी कुछ बोलेंगे नहीं, चुप हो जाएंगे। इनसे सवाल भी तो पूछना है। वैसे संजय जी, आप कहना क्या चाहते हैं, जरा खुलकर बताइए ना।
हमारी लड़ाई तो शिवसेना को मुख्यमंत्री बनाने की जरूर रहेगी। लोग चाहते हैं कि उद्धव ठाकरे फिर एक बार मुख्यमंत्री बने, लोग उनके ऊपर बहुत प्यार करते हैं, भरोसा रखते हैं।
शिवसेना? कौन सी वाली शिवसेना?
महाराष्ट्र शिवसेना का है, हम काम करेंगे, पार्टी बढ़ाएंगे उद्धव जी के नेतृत्व में।
लगता है ये अब भी खुद को ही शिवसेना मानते हैं, असली वाली शिवसेना। इनको चुनाव आयोग के फैसले पर भी भरोसा नहीं है। वैसे राउत साहब, आप लोगों से बड़ा पंगा लेते हैं, सही कह रहा हूं कि नहीं?
आप मुझसे पंगा मत लेना, आप मुझसे पंगा मत लेना, मैं देखता हूं, मैं नंगा आदमी हूं।
संजय जी, आप ना अच्छी भाषा का इस्तेमाल नहीं करते हैं। आप कैसी भाषा का, एक बार तो मुझे याद है कि आपने तो गाली दे दी थी, सही कह रहा हूं कि नहीं?
हमारे महाराष्ट्र में हम जब बात करते हैं तो हम तू यानी तू बहुत नॉटी है।
लो, आप तो नोटी में अटक गए। लेकिन क्या ये बात सच नहीं है कि आपने महिला सांसद नवनीत राणा और उनके पति को क्या कहा था?
ये जो mister and Mrs Bunty Babli है, एमपी एंड एमएलए,
मगर इतनी अकड़ के बाद भी संजय राउत जी हमेशा खुलकर चैलेंज करते रहे।
पूरी तैयारी, आप आइए, अब हमारा चैलेंज है।
लेकिन नतीजा देखिए दोस्तों, क्या हुआ, खत्म हो गए। ये संजय राउत जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर करके पूरी पार्टी ही खत्म कर दी, पूरी पार्टी। अरे लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के मतदाता जरा निष्क्रिय क्या हुए? आपने तो गंगा ही उल्टी बहा दी। आपको लगने लगा आप ही जीत गए। देखिए ना कहां पहुंचे हैं आप। अरे भारतीय जनता पार्टी छोड़िए भाई, आप शिवसेना एकनाथ शिंदे के कहां हैं? अच्छा चलिए वो भी छोड़ दीजिए, आप अजीत पवार से भी आधे हैं। कहां भारतीय जनता पार्टी बहुमत के बेहद करीब है, और आपका तो पूरा गठबंधन भी एकनाथ शिंदे के बराबर नहीं पहुंचा, यही सच है। और इसीलिए दोस्तों, संजय राउत जो कह रहे थे, जो उद्धव ठाकरे कर रहे थे, एकनाथ शिंदे ने करारा जवाब दिया है। गद्दार कहा था, कहा था अपने बाप के नाम पर वोट मांगो। देख लीजिए, जनता ने बताया कि गद्दार ही शिवसेना की विरासत का असली हकदार है। और नतीजे आते ही संजय राउत बिलबिलाने लगे। टू विंडो में दिखाता हूं, दो दिन पहले क्या कह रहे थे और नतीजे के दिन क्या कहते हैं, सुनिए।
हमें पूरा विश्वास है कि हमें बहुमत प्राप्त होने जा रहा है। 160, 165 तक हम विधायक हमारे चुनकर आएंगे। ये जनता का कौल हो ही नहीं सकता सकता। महाराष्ट्र की जनता का मन हमें मालूम है, ये हो ही नहीं सकता है।
देख रहे हैं ना दोस्तों, और मैं वैसे ही नहीं कह रहा, ये गाते गाते मिमियाने लगे। चुनाव प्रचार के समय ये खुद को ही अपना सब कुछ समझ लेते हैं। पूरा राग भैरवी चालू था। अब देखिए क्या कर रहे हैं। मैं टू विंडो में फिर से दिखाता हूं, उस समय गाने का और इस समय मिमियाने का।
उद्धवा अजब तुझे सरकार, उद्धवा अजब तुझे सरकार।
ये जनता का कौल हो ही नहीं सकता सकता। महाराष्ट्र की जनता का मन हमें मालूम है, ये हो ही नहीं सकता है।
अब सवाल यह है दोस्तों कि आखिर उद्धव ठाकरे बर्बाद क्यों हुए, क्यों मातम म-, प-, पसर गया मातोश्री में? मातोश्री में मातम ये सोच से परे है, ये संभव ही नहीं था दोस्तों। सत्ता रहे ना रहे, लेकिन बाला साहेब ठाकरे के समय शिवसेना की हुकूमत कोई नहीं भूल सकता। अब उद्धव ठाकरे की इस बर्बादी के पीछे की वजह क्या है, कहीं दूर नहीं जाना है। मैं तो बहुत छोटे वीडियो में आपको दिखा रहा हूं। बाला साहेब ठाकरे का वो बयान जरूर सुनना चाहिए जो कांग्रेस के लिए उन्होंने कही थी, चुनौती देते हुए कही थी। छोटा हिस्सा सुना रहा हूं, सुन लीजिए।
कारण कांग्रेस पक्षामध्ये एवढे हिजडे हिजडे होते इथे की आता चावायचे तरी कोणाला? सगळे झुकतायत त्या सोनिया गांधीच्या समोर.
देख रहे हैं ना, जो कह रहे हैं मराठी में है, हिंदी में देख लीजिए। सोनिया के सामने झुकने वाले हिजड़े होते हैं, बाला साहेब ठाकरे। मगर हुआ क्या, इस बात की अभी ख्याल नहीं रखा उद्धव ठाकरे ने, उनके ही पुत्र ने। वो तो चरण वंदना में लग गए, गांधी परिवार की दरबार में हाजिरी लगाने लगे। मुझे बना दो मुख्यमंत्री, उम्मीदवार बना दो। मुख्यमंत्री तो जनता बनाती है।
सत्ता से, सत्ता के लिए हर चीज से समझौता, विचारधारा से, पिता की रणनीति से, उनकी सोच से, उस मर्यादा से जिससे पूरे शिवसैनिक बंधे हुए थे, उनकी पार्टी बंधी हुई थी। देख रहे हैं ना, राहुल गांधी के दरबार में हाजिरी लगाते हुए। और तभी विधानसभा चुनाव से पहले लोगों ने मजे लेने शुरू कर दिए कि कोई फायदा नहीं हुआ, आपने चरण वंदना कर ली, कुछ नहीं मिला। और तब जाकर के दोस्तों, आज जब शिवसेना, उद्धव ठाकरे की बात कह रहा हूं, शिवसेना तो वही है, जब खत्म हो चुकी है, बर्बाद हो चुकी है, तब यह कहना जरूरी है, यह भविष्यवाणी खुद बाला साहेब ठाकरे ने की थी। उन्होंने कहा था, मैं अपनी शिवसेना को कांग्रेस नहीं होने दूंगा, दुकान बंद कर दूंगा, क्लोज माय शॉप, मैं दुकान ही बंद कर दूंगा, हम चुनाव नहीं लड़ेंगे। शायद ये श्राप उन्हीं के लिए था, उद्धव ठाकरे के लिए। आज ये बयान सुनना बड़ा जरूरी है दोस्तों, सुनिए।
ये मैं, मैं मेरी शिवसेना की कांग्रेस नहीं होना दूंगा, नहीं, कभी नहीं। और मुझे जब ये मालूम होगा कि हो रही है तो I will close my shop. अलग नहीं, नहीं चाहिए। शिवसेना चुनाव नहीं लड़ेगी। जाओ, कहाँ जाएंगे लोग, कहाँ जाएंगे? आज जो मान सम्मान तुम्हें मिल रहा है शिवसेना के नाम पर मिल रहा है, हिंदुत्व के लिए मिल रहा है, भगवा झंडा के लिए मिल रहा है। इससे गद्दारी करना चाहते हैं या कोई हरामखोरी, मारामारी? नहीं।
देख रहे हैं ना दोस्तों, और आज उद्धव बाला साहेब ठाकरे की भविष्यवाणी सच साबित हो चुकी। उन्हीं का नाम लेकर शिवसेना जोड़ दिया उद्धव ठाकरे ने, उबाठा, उनकी दुकान बंद हो गई, खत्म हो गया है। ये तो खत्म होने से भी बदतर, इनके तो विधायक बचेंगे भी नहीं। तो दोस्तों, आज उद्धव ठाकरे जिस तरीके से सियासी रूप से बर्बाद हुए हैं, उसमें एक बड़ा रोल संजय राउत का भी है, जो सुबह सुबह हर दिन पहुंच जाते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करने। अकड़ इतनी, अरे मोदी जी के सामने अकड़ नहीं चलती, वो तो अकड़ को भी किस तरीके से जनता के सामने प्रस्तुत करते हैं, उनकी विनम्रता से सीखिए। लेकिन खैर, मैं मानता हूं दोस्तों कि अब उद्धव ठाकरे अगर वो माफी मांगेंगे तब तो राजनीति में चल जाएंगे। उनको नरेंद्र मोदी से माफी मांगनी पड़ेगी कि गलती हुई, नहीं तो उनकी राजनीति हमेशा के लिए खत्म हो चुकी है। यही आकलन है। और इस मध्य महाराष्ट्र के चुनाव की जनता ने ये करके दिखा दिया है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तमाम पुराने बयानों को साथ समेट कर मैंने महाराष्ट्र की राजनीति में उद्धव ठाकरे की भूमिका को डिकोड करने का प्रयास किया है। आपकी क्या प्रतिक्रिया है जरूर बताइएगा। और आपसे निवेदन है दोस्तों, अगर आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकन दबाइए। और हाँ, H B melody में लगातार नए गीत अपलोड कर रहा हूं, उससे भी जुड़िए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय सिया राम।